नमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है गौरी की रसोई में तो आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही डिफ्रेंट रेसिपी शेयर करने वाले हूँ फ्रेंट्स तो आज मैं आप सभी के साथ चुल्हे पर भुट्टा सेखनी की रेसिपी शेयर करूंगी ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं आप भी इस रेसिपी को एक पर जरूर ट्राइ करें स्पेशली इसे बारिश के मौसम में खाते हैं खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है तो चलिए इस टेस्टी टेस्टी और चटपटे बुट्टे को बनाना शुरू करते हैं अभी मैं गाउ में आई हुई हूँ और यहाँ पर बहुत सारे बुट्टे के पेड़ है आप देख सकते हैं तो मैं इन ही में से कुछ बुट्टे लूँगी सबसे पहले हम बुट्टे को छेल लेंगी अब हम इस तरीके का एक टूल ले लेंगी आप इसकी जगा पेचकस भी ले सकते हैं और इस तरीके से इसे बुट्टे में गुसाएंगी देखिए आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पहले ही आज जोड लिया है अब हम इस तरीके से बुट्टा सेखेंगे इसे गुमा गुमा कर चारो साइट से अच्छे से से शेख लेएंगे आप इसे इस तरीके से गैस पर भी सेख सकते हैं देखें अब बुट्टा जटकने दरा है तो देखें फ्रेंड्स हमारा बुट्टा कितने अच्छी तरीके से सिख चुका है अब हम इसे एक प्लेट में शिफ्ट करेंगे सेम प्रोसेस में सारे बुट्टे से एक लेएंगे तो हमारे सारे बुट्टे सिख कर रेडी हैं इन्हें भी प्लेट में शिफ्ट करेंगे अब मैंने हाँ पर एक प्लेट में चाट मसाला, काला नमक और निम्बू ले लिया है काला नमक और चाट मसाला को हम मिक्स कर लेंगे और अब इस तरीके से निम्बू लेंगे और चाट मसाला और काला नमक लगाएंगे और फिर इस तरीके से भुट्टे पे लगाएंगे देखे इससे हमारा भुट्टा और भी टेस्टी लगेगा सेम प्रोसेस में सभी भुट्टे पे लगा लेंगे तो लीजे फ्रेंट्स हमारा गर्मा गरम चटपटा और बहुत ही टेस्टी बुट्टा बिल्कुल ट्रैडी है आप देख सकते हैं कितना टेस्टी लग रहा है जितना यह देखने में टेस्टी लग रहा है उससे कई ज़्यादा यह खाने में टेस्टी लगेगा आप भी इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्रै करें और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को प्रेस करना ना बोलें जिससे मेरी नए-नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई